ये अब तक की सबसे यूजफुल प्रोडक्ट है जो मैंने परचेज करा है। सोच कर देखो, पावर बैंक से चल रहा है, इससे मोबाइल चार्ज करते हो। एक स्टेप और आगे ले जाते हैं। बाकी कमाल की चीज़ आपको दिखाता हूँ, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज के टाइम पर। तो ये एपिसोड आपके बहुत ज़्यादा काम का रहने वाला है। अगर आप एक स्टूडेंट हो, ऑफिस गोइंग पर्सन हो, अपना कोई बिजनेस करते हो, फ्रीलांसिंग करते हो, एडिटिंग, ट्रेडिंग एटसेट्रा कोई भी हो, आप अगर कंप्यूटर यूज़ करते हो, एंड्रॉइड tablet यूज़ करते हो, मैक यूज़ करते हो, तो आपके काम की वीडियो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा रहने वाली है। देखो बिल्कुल रॉ यहाँ पर बात करता हूँ, सिंपल रियल लाइफ एग्जांपल देकर। यहाँ पर ये सेटअप है मेरा छोटा सा, यहाँ पर आपका monitor आपको दिख रहा होगा। इसकी जगह रिप्लेस करने वाला था मैं एक यहाँ पर अल्ट्रा वाइड monitor, क्योंकि इसके अंदर क्लैरिटी अच्छी नहीं आती है, लेकिन उसको डिस करके मैंने इसको लिया। अब इसका रीज़न आपको बिल्कुल प्यार से बताता हूँ। यहाँ पर सबसे बड़ा फैक्टर आता है, कितना ही बड़ा आप सेटअप बना लो, अगर घर के अंदर आप बनाते हो तो आप वहीं के लिए बन जाते हो। और यही रीज़न था कि पूरा वर्ल्ड वाइड laptop ज़्यादा फेमस है डेस्कटॉप के कंपैरिजन में, क्योंकि हम बड़ी चीज़ों को, डेस्कटॉप को, monitor को अपना बैग में डालकर कहीं भी नहीं ले जा सकते हैं, जो कि सिर्फ पॉसिबल हो पाता है laptop के अंदर, tablet के अंदर, फ़ोन के अंदर। और इसी वजह से ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर डिवाइस है आज के टाइम पर, राइट। अब दूसरा फैक्टर है यहाँ पर डुअल monitor वाली बात। यहाँ पर अगर डुअल monitor setup है तो आप उस पर मल्टीपल काम कर सकते हो सिंगल डिवाइस से। जैसे कि यहाँ पर आपका ट्रेडिंग का यहाँ पर चार्ट्स वगैरह देखने हैं आपको, यहाँ पर अपना कुछ रिसर्च का काम है वो कर सकते हो, अपना पढ़ रहे हो इसके अंदर कर सकते हो, ऑफिस गोइंग पर्सन तो मल्टीटास्किंग कर सकते हो, अपना Productivity बढ़ा सकते हो। इसलिए डुअल monitor भी आपका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट जैसे कि मैंने बताया कि पोर्टेबिलिटी उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज के टाइम पर। सपोज करो आप घर पर हो ही ना, आपको अगर कहीं बाहर ट्रेन में जाना हो, बस में जाना हो, कार में काम करना हो, कैफ़े में जाकर काम करना हो, स्टूडेंट हो तो लाइब्रेरी में जाकर पढ़ना हो, तो ऐसे में अपना सेटअप को उठाकर आप नहीं ले जा सकते। और यही चीज़ मेरे दिमाग में क्लिक हुई एंड इस वजह से मैंने रिसर्च करा बहुत महीने। सबसे मेन चीज़ मेरे दिमाग में आई कि आज के टाइम पर पोर्टेबिलिटी उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस वजह से मैं इसकी तरफ गया। और आपको भी क्यों जाना चाहिए और अपने पैसे सही जगह इन्वेस्ट करने चाहिए, आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। बाकी कमाल की चीज़ आपको दिखाता हूँ। अभी फुल फ्लेजेड डिस्प्ले चल रही है फुल ब्राइटनेस पर। यहाँ पर आपका अभी पावर ले रही है इस USB A port से। ये देखो, सिर्फ इससे ये पावर ले रही है, अलग से आपको पावर की ज़रूरत नहीं है। तो पोर्टेबिलिटी के अंदर एक और चीज़ हमें चाहिए होती है कि कहीं भी हम बाहर बैठे हुए हैं, पार्क में, कैफ़े में, तो वहाँ पर ज़रूरी नहीं कि हमें बोर्ड मिल जाएगा। तो ऐसे में आप इससे पावर देखते हैं। इनफैक्ट जो पावर बैंक के साथ छोटी सी केबल आती है उससे भी आप कनेक्ट कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर इसको दे दूँ पावर, तो अब ये पावर बैंक से चल रहा है। सोच कर देखो, आपका monitor पावर बैंक से चल रहा है, इससे मोबाइल चार्ज करते हो। बाकी एक स्टेप और आगे ले जाते हैं, अगर आपके पास कोई बजट फ़ोन या फिर tablet है तो उसमें आप जस्ट कनेक्ट करेंगे तो उससे भी इसको पावर मिल जाएगी। जैसे इस सस्ते से एंड्रॉयड tablet ने आपका पावर दे दी एंड सेम फ़ोन के साथ भी होगा। अगर पावर मिल जाएगी और आपके पास ऐसा फ़ोन है जिसमें अगर डिस्प्ले आउटपुट भी सपोर्ट करता है, फिर जैसे ipad है, iphone है, तो उसके अंदर सिंगल केबल कनेक्ट करने पर आपका पावर और डिस्प्ले आउटपुट दोनों आ जाएगी, नहीं आपका फ़ोन यहाँ पर मिरर हो जाएगा, tablet आपका मिरर हो जाएगा इसके अंदर। बट अभी भी कुछ चीज़ें जो आपको पता होना चाहिए portable monitor लेने से पहले, जो आपको अभी वीडियो के अंदर आगे बताने वाला हूँ। इसको मैं ओपन करता हूँ।
Alright, so this is the product, this portable monitor. बाकी अगर अमेजन पर जाओगे फिर यूट्यूब पर सर्च करोगे तो ये आपको अलग से ही प्रोडक्ट मिल जाएगा, काफ़ी पॉपुलर है एंड इसी वजह से मैं सोचा कि चैनल पर इसको शोकेस डेफिनेटली करना चाहिए। यहाँ पर आपका लाइफ टाइम कस्टमर सपोर्ट है, thirty day return exchange guarantee है, ट्वेल्व मंथ यानी एक साल की वारंटी है। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई है। हमारा सबसे ऊपर रखा हुआ है tablet की तरह दिखने वाला monitor. तो ये हमारा फर्स्ट लुक निकल कर आता है हमारे monitor का। बाकी यहाँ पर आके कुछ स्पेक्स मेंशन करे गए हैं कि पहली बात ये आईपीएस डिस्प्ले तो क्वालिटी कमाल की मिलेगी, एचडीआर इसके अंदर मिलता है, फुल एचडी रेजोल्यूशन है तो क्लैरिटी अच्छी मिलेगी, type C H D M I सबकी सब चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं। यहाँ पर आपके पोर्ट्स हैं मिनी एच डी एम आई और Type C के दो पोर्ट्स हैं। बाकी इसको रखने के लिए किसी भी पोजिशन में आप ये इसके पीछे इसका स्टैंड मिलता है। एंड यहाँ पर आपके कुछ और चीज़ें मेंशन करी गई हैं। Let's keep this aside and ये रहा हमारा इसका यूज़र मैनुअल, ये आपका वारंटी कार्ड। बाकी आपको शॉप पर जाने की जरूरत नहीं क्योंकि बॉक्स के अंदर सभी की सभी केबल मिलती है। यहाँ पर बता देता हूँ, अगर आपका laptop थोड़ा सा पुराने ज़माने का है, थोड़ा पुराना laptop है, या फिर अगर थोड़ा सा अफोर्डेबल laptop के अंदर, क्योंकि फुल सी टाइप डिलीवरी नहीं मिलती है उनके अंदर, जो नए laptop है macbook है उनमें मिलती है, तो उसमें तो आपका सिंगल केबल आप लगाओगे तो उससे ही पावर भी मिल जाएगी और डिस्प्ले आउटपुट मिल जाएगा। तो सिंगल केबल आपको मात्र कनेक्ट करनी है और आपका काम हो गया यहाँ पर। लेकिन अगर आपका थोड़ा सा पुराना टाइप का laptop है तो उसमें आपका H D M I to mini H D M I cable इसके अंदर लगाओगे और पावर देने के लिए सिर्फ दूसरे यू एस बी पोर्ट से इस केबल को अटैच कर दोगे तो दो तार से आपका काम हो जाएगा। अलग से पावर सॉकेट की ज़रूरत नहीं है। तो कहीं ना कहीं आपकी ये बिजली भी बचाने वाला है अगर उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहें तो अलग से, क्योंकि ये कोई 220 वोल्ट के सॉकेट की पावर इसको नहीं चाहिए, सिंपल सा यूएसबी के पावर से चल जाएगा। बाकी यहाँ पर आपका बटन्स देखने को मिलते हैं। ये दो बटन से आप ब्राइटनेस कंट्रोल कर सकते हो या फिर अपना वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हो। यहाँ पर आपका मेन्यू में रिटर्न जाना है, कौन सी मेन्यू में सेलेक्ट करना है, या फिर इनपुट देखना है कौन सा इनपुट है, क्योंकि इसमें आपको मल्टीपल इनपुट मिलते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर दिखा दूँ तो type C one, C two और एच डी एम आई तीन ऑप्शन यहाँ पर दिखा रहा है। एंड जो मेन्यू का ऑप्शन है वो तो आपका आ ही जाता है। लेट मी शो यू, यहाँ पर इस टाइप से आपका ब्राइटनेस, कलर, टेम्परेचर, वो इन्हीं बटन से आप सब कंट्रोल कर सकते हैं।
इंडिया एक्सक्लूसिव फीचर है। बेसिकली आप कैमरे में नीचे से स्वाइप करेंगे तो पूरा एक डिफरेंट मोड आ जाता है आपके सामने। इसमें आपको।
तो यहाँ पर आपके सामने है कंपैरिजन, ये है इंटरनल laptop की डिस्प्ले और ये है arzopa की डिस्प्ले। तो डेफिनेटली आप देख सकते हो आपके सामने है कलर्स इसमें अच्छे आ रहे हैं, पंची कलर्स आ रहे हैं कंपेयर करें तो इंटरनल डिस्प्ले से। डिस्प्ले अच्छी क्वालिटी की आईपीएस डिस्प्ले है एंड जो sRGB है वन डॉट थ्री परसेंट वो यहाँ पर जस्टिफाई कर रहा है। एंड बाकी मैंने एडिटिंग भी करी तो वहाँ डिस्प्ले एक्यूरेसी इज़ गुड और आई फटीग भी मुझे यहाँ पर कम लगा laptop की डिस्प्ले से। एंड बाकी क्योंकि पोर्टेबल है तो अपने हिसाब से इसका ओरिएंटेशन इस हिसाब से चेंज कर सकते हैं और इसका स्टैंड आपका हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों ओरिएंटेशन सपोर्ट करता है, तो ये एक फ़ायदा और जाता है अपना portable monitor का। बाकी आपका एंड्रॉयड, tablet, विंडोज़, macbook इनके साथ तो है, आपका Mac mini के साथ आजकल आप देखोगे यूट्यूब पर तो पोर्टेबल सेटअप काफ़ी ज़्यादा फेमस हो रहा है। मुझे जो पहली बार नज़र में पड़ा था वो Mac mini से ही पड़ा था, क्योंकि Mac mini में भी जो आजकल सेटअप बना रहे हैं वो भी आपका पोर्टेबल बना रहे हैं। बाकी ये आपका 17.3 वाला मैंने ख़रीदा है, इसमें अगर आपको 15 इंच का चाहिए वो भी ले सकते हो, 16 इंच वाला भी ले सकते हो। आपका डिफरेंट रिफ्रेश रेट है, आपका 144 हर्ट्स वाला भी है अगर आपको Gaming के लिए चाहिए तो, so definitely you can choose that. खैर यहाँ पर अगर कंक्लूजन की बात कर ली जाए तो I hope जो मैसेज मैं यहाँ पर देना चाह रहा था आपको मिला होगा कि सारी चीज़ें हम पोर्टेबल बनाना चाह रहे हैं कि हमारे इस बैग में आ जाए। आपका वायरलेस माउस ले लेते हो, कीबोर्ड आप वायरलेस ले लेते हो, तो ऐसे में अगर आपका भी थोड़ा सा ऐसा काम है कि आपका फिक्स नहीं है कि आप घर से ही काम करोगे, आपको बाहर से काम करना पड़ सकता है, तो डेफिनेटली आप portable monitor की तरफ जाओ एंड आपका ये एक ज़्यादा सेंस बनाएगा, you will be more productive. पहली चॉइस आप यही रखो कि अपना पोर्टेबल आप सेटअप बनाओ एंड उसके लिए definitely you can buy this monitor. बाकी इसका जो बाइंग लिंक है वो डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट के अंदर मिल जाएगा एंड कूपन कोड वगैरह जो भी बेस्ट आपका अवेलेबल होगा यहाँ पर मैं स्क्रीन पे लिख दूंगा एंड uh, आपका इन्फॉर्मेशन बाकी डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट के अंदर भी दे दूंगा। एंड बाकी जो सा साइज़ आपको पसंद हो, 15 इंच का, 16 इंच का, 17 इंच का, अपना आप जो सा भी चाहें, दूसरे अगर आपको साइज़ का चाहिए तो वो वाला भी परचेस कर सकते हैं। बाकी उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। कमेंट्स के अंदर में थॉट्स बताओ, आपका क्या विचार है एंड आपका क्या थॉट है, जो मैंने चीज़ बताई पोर्टेबिलिटी को लेकर उससे आप सहमत हो इफ नहीं। एंड या चैनल पर बहुत सारा यहाँ पर कंटेंट आने वाला है, ये सेटअप अपग्रेड करेंगे, ये monitor एंड ये सेटअप आपका बन गया है, और भी चीज़ें अब एडिशन होने वाली उसके बारे में वीडियो आएंगी एंड uh, बाकी और भी बहुत सारे टेक गैजेट्स आने हैं, गिव भी हमारे चैनल पर चलते रहते हैं and definitely you can connect with us. Subscribe कर बेल आइकन दबाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आपको वीडियो की अपडेट्स आगे चल के मिल जाएं। लाइक कर कर प्यार दिखा दो इस वीडियो पर, जस्ट आपको एक लाइक देना है, कोई पेमेंट वगैरह तो करनी नहीं है। बाकी इंस्टाग्राम टेलीग्राम का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट के अंदर है, वहाँ भी आप ज्वाइन कर सकते हो, काफ़ी सारे एक्सक्लूसिव स्टफ वहाँ पर भी आने वाला है बिल्कुल फ्री। बाकी कंटेंट भी चैनल का जाकर देखो। अगली वीडियो में आपसे मिलता हूँ, till then stay happy, stay blessed and bye bye.